नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी लोगों का Career india education में। कैसे हैं आप सभी लोग? उम्मीद है बढ़िया होंगे, बढ़िया होना भी चाहिए, है ना। तो जैसा कि 14 जून हो चुका है दोस्तों, और सेकंड शिफ्ट में जो जो क्वेश्चन पूछे गए हैं वो सभी मिल चुके हैं। चलिए अपन चालू करते हैं आज का एग्जाम एनालिसिस मध्य प्रदेश वन रक्षक जेल प्रहरी 2023। देखते हैं कैसे क्या प्रश्न आए हुए हैं। अगर देखा जाए तो पेपर का जो लेवल है दोस्तों वो थोड़ा सा सरल है, है ना। तो इसमें वो लोग बिल्कुल भी टेंशन ना लें जिनका कभी कठिन आया था, क्योंकि यदि कठिन आपका आया है तो आपकी लिस्ट उस दिन के हिसाब से रहेगी या उस दिन के हिसाब से उठेगी। अब चूंकि यदि आपका मान लीजिए कठिन आया है, दूसरे का सरल आया है, तो आपकी उसी हिसाब से आएगी। तो आपके साथ में जितने लोगों ने पेपर दिया होगा उन सभी लोगों के लिए कठिन रहा होगा, है ना। तो आज का जीके और जो विज्ञान था वो नॉर्मल था, बाकी जो गणित वगैरह थी वो उतनी लेवल की थी, मॉडरेट थी, मॉडरेट से थोड़ा ऊपर ही रही होगी, ठीक है। चलिए देखते हैं। सबसे पहले जीके विज्ञान के मिक्स क्वेश्चन है, देखते हैं कौन कौन से थे। तो प्रश्न था दोस्तों कि विश्व खाद्य दिवस कब मनाया जाता है। देखिए विश्व खाद्य दिवस, एक प्रश्न जो है वो इस तरीके से पूछा जा रहा है, एक शिफ्ट छोड़ एक शिफ्ट या दो शिफ्ट छोड़ एक में, मतलब डेट से क्वेश्चन आ रहा है ना। विश्व खाद्य दिवस 16 अक्टूबर को मनाया जाता है, ठीक। विश्व खाद्य दिवस 16 अक्टूबर को मनाया जाता है। यह 2020 की यदि हम थीम को देख लें तो क्या था, बढ़ो पोषण करो और बनाए रखो। तो इसको भी आप लोग याद कर लें, है ना, बढ़ो पोषण करो बनाए रखो। नेक्स्ट को देखते हैं, संविधान सभा ने संविधान को कब अपनाया। दोस्तों रिपीटेड क्वेश्चन है, इसी एनालिसिस में देखा जाए, इसी वन रक्षक वाले में, तो ये वाला प्रश्न एक बार पूछा जा चुका है। शिफ्ट मेरे को याद नहीं है लेकिन पूछा जा चुका है, ठीक है। 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को संविधान सभा ने 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को भारतीय संविधान को अपनाया था। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस ने 1934 में संविधान सभा की मांग की थी। क्लियर, आगे चलते हैं। डूरंड कप 2023 कहां आयोजित किया गया? तो दोस्तों कहां किया गया है? भारत में। डूरंड कप फुटबॉल कार्यक्रम 3 अगस्त से 3 सितंबर तक हुआ। एशिया की सबसे पुरानी फुटबॉल प्रतियोगिता है जो 132वें संस्करण में चार अलग-अलग स्थानों पर खेली गई। इसको जरूर याद रखिएगा कि यह 132वां संस्करण है। यदि प्रश्न बाद में दूसरी बार रिपीट होगा तो डूरंड कप कहाँ आयोजित किया गया ये ना होकर ये होगा कि ये कौन से भी संस्करण का है, ठीक है। जब एनालिसिस अपन करते हैं दोस्तों तो उसके साथ में थोड़ी बहुत जानकारी जरूर दी जाती है। वो दी, दी जाने का कारण सिर्फ इतना ही है ताकि यदि अब आपके सामने इस प्रकार का कोई प्रश्न आए, यदि उनने डीप थोड़ा पूछने का प्रयास किया तो वो छूटे नहीं आपसे, ठीक है। आगे चलते हैं। कौन सी नदी मध्य प्रदेश से नहीं निकलती है? ये प्रश्न था दोस्तों। तो जो ऑप्शन था उसमें कृष्णा नदी था। हम जानते हैं कृष्णा नदी दक्षिण भारत की नदी है और कृष्णा और गोदावरी का तो अगर देखा जाए तो पुराना इतिहास ही बहुत अलग है। इन दोनों नदियों के बीच के दोआब के क्षेत्र के चक्कर में इतिहास में दक्षिण भारत में जितनी भी लड़ाइयां हुई हैं वो सब इन्हीं के दोआब के चक्कर में हुई हैं। तो कृष्णा नदी दक्षिण भारत की है, ये तो क्लियर हो गया, तो मध्य प्रदेश से नहीं निकलती है। थोड़ा इसके बारे में देखते हैं। कृष्णा नदी दक्षिण भारत की एक महत्वपूर्ण नदी है। इसका उद्गम महाराष्ट्र राज्य में महाबलेश्वर के समीप पश्चिमी घाट सांखला से होता है, ठीक है, जो भारत के पश्चिमी समुद्री तट से अधिक दूर नहीं है। यह पश्चिम से पूरब की ओर बहती है। कहां से? पश्चिम से पूरब की ओर। इसको भी आप लोग याद रखें, पश्चिम से पूरब की ओर। मान लीजिए मैंने ऐसा भारत बना दिया, ये है भारत, है ना, तो पश्चिम से पूरब की ओर, तो ये जो पश्चिम हो गया तो यहां से पूरब की ओर बहती है कायदे से, तो ये यहां से इस तरीके से ऐसी बहती है, ठीक है। और फिर दक्षिण पूर्वी दिशा में सांगली से होती हुई कर्नाटक राज्य की सीमा की ओर बहती है। तो याद रखिएगा कृष्णा नदी जो है वो दक्षिण भारत की है। कनिष्क किस वंश के शासक थे? तो दोस्तों ये कुषाण वंश के शासक थे। ये भी रिपीटेड प्रश्न है, याद रखिएगा, ये भी रिपीटेड प्रश्न है। कनिष्क से संबंधित प्रश्न आ चुका है। ये तो कुषाण वंश से संबंधित थे। अब कुषाण वंश की अगर देखी जाए तो स्थापना किसने की थी? तो कुजल कडफिसस ने। किसने की थी? कुजल कडफिसस। पहले कुजल कडफिसस थे दोस्तों, फिर कुजल कडफिसस के बाद भीम कडफिसस आए, ठीक है। तो कुजल कडफिसस ने कुछ अपना क्षेत्र काबू में किया, जो कश्मीर है, अफगानिस्तान के ऊपर वाला क्षेत्र है। फिर भीम कडफिसस ने किया। इसके बाद जब कनिष्क आ जाता है तो कनिष्क के समय पे अगर देखा जाए तो बहुत ज्यादा बृहद शासन हो गया था। एक तरीके से <clears throat> इन्होंने टोल लगा लिया था जम्मू कश्मीर वाले क्षेत्र में, है ना। आज की भाषा में कहें तो टोल यानी कर यहाँ से बहुत ज्यादा वसूल किया करते थे। चलिए इतनी जानकारी इसके लिए पर्याप्त है, है ना। आगे चलते हैं। मध्य प्रदेश विधानसभा के पहले अध्यक्ष कौन थे? देखिए सरल प्रश्न है, जैसा मैंने शुरुआत में बताया, तो कुंजीलाल दुबे। कुंजीलाल दुबे को सार्वजनिक उपक्रम के क्षेत्र में भारत सरकार के द्वारा पद्म भूषण से सम्मानित किया गया है। यह मध्य प्रदेश राज्य के पहले विधानसभा, तो ये विधानसभा यहां से ये भी याद रखें कि उन्नीस सौ बावन से उन्नीस सौ सड़सठ तक मध्य प्रदेश के विधानसभा के प्रथम अध्यक्ष रहे। क्लियर? आगे चलते हैं। इंदिरा गांधी राष्ट्रीय जनजातीय विश्वविद्यालय की स्थापना कब हुई? देखिए ये भी सरल प्रश्न है, तो 2008 में। क्लियर? इंदिरा गांधी राष्ट्रीय जनजातीय विश्वविद्यालय अमरकंटक, जो कि अनूपपुर जिले में स्थित है, यह इंदिरा गांधी राष्ट्रीय जनजातीय विश्वविद्यालय अधिनियम 2007 के माध्यम से स्थापित किया गया। समझिए कितनी गजब की बात है, 2007 के माध्यम से स्थापित किया गया और इसकी आधारशिला 2008 में रखी गई। दोस्तों मैं आप लोगों को बता दूं, यदि आप लोगों ने यूपी के पेपर दिए होंगे, कोई विशेष पेपर दिए होंगे, तो आप लोगों ने देखा होगा वहां पर इस तरीके के प्रश्न ज्यादा आते हैं कि किस अधिनियम के तहत किया गया और आधारशिला कब रख दी गई। तो ये दोनों बातें अलग-अलग हो जाती हैं। जब डीप प्रश्न पूछा जाता है तो इसी तरीके से कंफ्यूज किया जाता है। हालांकि यहाँ सरल था तो उन्होंने पूछा कब की गई स्थापना, तो 2008 ऑप्शन में था तो वो लगा दिया गया। ठीक है, तो याद रखिएगा कि अधिनियम कब है और कब रखी गई आधारशिला, तो ये दोनों बातें अलग-अलग हो जाती हैं। आगे चलते हैं। इनमें से कौन सा कोयले का प्रकार होता है? तो दोस्तों सभी, उसमें जो कोयले दिए गए थे उनमें उसका जो आंसर था लड़कों के अनुसार उन्होंने बताया है सभी। सर्वोत्तम कोयले की हम बात कर लें तो दोस्तों एंथ्रोसाइट होता है। कोयले के भी चार प्रकार होते हैं, ये हम लोगों ने पढ़ रखे हैं। एक होता है पीट कोयला, एक होता है लिग्नाइट कोयला, एक होता है बिटुमिनस कोयला और एक होता है एंथ्रोसाइट कोयला। इनमें बेस्ट जो होता है दोस्तों वो कार्बन की मात्रा के अनुसार उसको बताया जाता है कि कौन सा अच्छा होता है।
यूक्रेन से भारतीयों के लाने के लिए कौन सा ऑपरेशन शुरू किया गया था? ये भी दोस्तों सरल प्रश्न है मेरे अंदाज से, इसलिए क्योंकि अगर देखा जाए, अगर आप लोग करंट से थोड़े भी जुड़े रहे होंगे, और चूंकि अगर देखा जाए तो यूक्रेन और रूस का एक घमासान युद्ध चल रहा है, लगभग में 432 दिन से ज्यादा हो चुका है उन दोनों के बीच में आपस में युद्ध। यूक्रेन भी पूरी तरीके से तबाह की कगार पे है और रूस में भी देखा जाए तो बहुत ज़्यादा हानि पहुंची हुई है, लेकिन युद्ध जो है बंद नहीं हो रहा है। तो उसी समय पर ऑपरेशन गंगा चलाया गया था दोस्तों, और ये चलाया गया था 26 फरवरी और 11 मार्च तक चलाया गया था। इसके तहत दरअसल क्या था, सैकड़ों छात्र यूक्रेन से रोमानिया, हंगरी, पोलैंड जैसे पड़ोसी देशों के माध्यम से भारत लौटे थे ताकि उनको कुछ हो ना सके, क्योंकि युद्ध में तो भैया कुछ भी हो सकता है। तो भारत सरकार ने यूक्रेन में फंसे भारतीयों को एयरलिफ्ट करने के लिए ऑपरेशन गंगा मिशन लॉन्च किया था। तो ये एक अच्छा वो था दोस्तों, मिशन था, है ना। भारत में ऐसी सरकार थी, भारत में ऐसी मजबूत सरकार थी कि ये सब जो मिशन है ये सब सफल हो पाए। और सामने वाले भी अगर देखा जाए तो वो भी इन चीज़ों पे वो गौर करते हैं। जैसे कि आपने देखा होगा जब तालिबान ने अफगानिस्तान पर कब्जा कर लिया था, अभी किया था ना उन्होंने कब्जा, तो एक तरीके से तो जो अफगानिस्तान में फंसे हुए भारतीय थे उनको भी लाया गया था। आप लोग बताइएगा कमेंट में कि कौन से ऑपरेशन के तहत उनको लाया गया था। चलिए आगे चलते हैं। तो ऐसा संभव तभी हो पाता है दोस्तों जब सामने वाले को एक भय होता है कि भैया सामने अगर देखा जाए तो वो देश भी बहुत ज्यादा मजबूत है। मजबूत क्या है भाई, सरकारी इतनी ज्यादा मजबूत है अब, है ना। तो अब देखते हैं अगला क्वेश्चन, इनमें से किस तत्व की संयोजकता जीरो है? तो हीलियम। <clears throat> नोबल गैस तत्वों की जो संयोजकता होती है वो जीरो होती है। किसी तत्व की संयोजकता उसके बाहरी कोश में इलेक्ट्रॉन से संबंधित होती है। हीलियम का जो इलेक्ट्रॉनिक विन्यास है वो टू जीरो होता है। क्लियर है, आगे चलते हैं। वातावरण में मिथाइल ब्रोमाइड का प्राकृतिक स्रोत क्या होता है? तो महासागर। दोस्तों ये प्रश्न था, क्या होता है महासागर। मिथाइल ब्रोमाइड प्राकृतिक और कृत्रिम रूप से निर्मित होता है। पर्यावरण में प्रमुख उत्सर्जन स्रोत अगर देखे जाएं तो महासागर होते हैं। ये प्रश्न अगर देखा जाए तो लेवल का दो, दोस्तों इसको काफी लोगों ने अगर देखें तो शायद सही नहीं किया होगा मेरे अंदाज से। आगे चलते हैं, साइंस वालों ने कर दिया होगा। पानी में बुलबुला किस तरह से कार्य करता है? पानी में अवतल लेंस की तरह, याद रखिएगा अवतल लेंस की तरह बार बार पूछा जाता है और उसमें उत्तल लेंस भी ऑप्शन में होगा, है ना। तो ये अवतल लेंस इसका आंसर होता है। पानी के अंदर बुलबुले की बात चल रही है कि पानी है, अब उसके अंदर जो बुलबुला है वो किस तरीके से कार्य करेगा, तो अवतल लेंस दिखता कैसे है? दिखेगा तो वो उत्तल लेंस की ही भांति, यानी उठा हुआ, पर काम वो अवतल लेंस की भांति करता है। ठीक है, रेडान का प्रतीक क्या है? तो आर एन दोस्तों, क्या होता है रेडान का प्रतीक? तो आर एन. क्लियर, आगे चलते हैं। इनमें से कौन सा रोग गंदे पानी की वजह से होता है? ये तीसरा प्रश्न ऐसा है दोस्तों जो रिपीटेड है। यदि आप लोग एनालिसिस को अच्छे से देख रहे होंगे तो आप लोगों को समझ में आ गया होगा कि ये भी रिपीटेड क्वेश्चन है। इस क्वेश्चन में देखा जाए दोस्तों तो <clears throat> ये पूछते हैं कि इनमें से कौन सा रोग गंदे पानी की वजह से होता है, तो इसमें ऑप्शन देते हैं बड़े बड़े से। तो इसमें देखिए गंदा पानी पीने से बैक्टीरियल इन्फेक्शन हो सकता है, जिसकी वजह से आपको हैजा होगा, टाइफाइड जैसी बीमारियां हो जाएंगी।
और बीमारी आसानी से किसी को भी अपना शिकार बना सकती है। इसके अलावा गंदा पानी पीने से वायरल इन्फेक्शन भी हो सकता है। तो दो चीजें इसमें महत्वपूर्ण है दोस्तों, है ना। तो इसमें वो जो ऑप्शन देंगे तो वो कंफ्यूजन वाले ही ऑप्शन रहे होंगे, तो इसलिए इसका जो आंसर है वो यही है <clears throat> और यही आंसर पिछली बार भी था। ठीक, चलिए आगे चलते हैं। जयपुर इंटरनेशनल फिल्म फेस्टिवल के पंद्रहवें संस्करण के उद्घाटन समारोह में लाइफ टाइम अचीवमेंट अवार्ड से किसे सम्मानित किया गया है? तो अभिनेत्री अपर्णा सेन को। किसको? अपर्णा सेन को। आर्थिक विकास की समस्या किससे संबंधित होती है? तो अल्प विकसित देशों से आर्थिक विकास की समस्या। देखिए कितना अगर देखा जाए तो एकदम बिल्कुल व्यवहारिक प्रश्न है। अल्प विकसित देशों से, विकसित देशों में समस्याएं आती ही नहीं है, अगर समस्याएं आती तो विकसित देश क्यों होते, इसलिए अल्प विकसित देशों में। ठीक है, आगे चलते हैं। 2011 की जनगणना के अनुसार मध्य प्रदेश का लिंगानुपात कितना है? तो दोस्तों 931 है। बालाघाट प्रदेश में सर्वाधिक लिंगानुपात वाला जिला है, जबकि बालाघाट में अगर देखा जाए तो साक्षरता दर उतनी नहीं है, लेकिन फिर भी लिंगानुपात वहां पर ज्यादा है। तो याद रखिएगा <clears throat> लिंगानुपात का संबंध साक्षरता से नहीं है, यानी कि यदि ज्यादा पढ़े लिखे लोग हैं तो वो ज्यादा लड़कियों को मार देते हैं, कम पढ़े लिखे लोग जो होते हैं वो तो उनको देवियों की तरह पूजते हैं, है ना। तो इस बात को समझिए। 2021 महिलाओं, महिलाएं हैं 1000 पुरुष पे, जबकि सबसे कम लिंगानुपात वाला जिला है भिंड। यहाँ 1000 पुरुषों पर आठ सौ सैंतीस महिलाएं हैं। सबसे ज्यादा छोटी बच्चियों की हत्याएं यहीं पर हो जाती हैं। आगे चलते हैं। नादिर शाह मध्य प्रदेश के किस क्षेत्र का अंतिम शासक था? दोस्तों ये क्वेश्चन था, अब ये नादिर शाह लुटेरा वाला था कि कौन था, तो ये क्लियर नहीं हो पाया है, है ना। अगर आप लोगों के पास में इसका आंसर हो सही <clears throat> तो कमेंट बॉक्स में बताइएगा विथ रीजन। मध्य प्रदेश में ग्लोबल इन्वेस्टर समिट का आयोजन कहाँ किया गया? तो इंदौर में। कहाँ किया गया? इंदौर में। ये भी रिपीटेड क्वेश्चन है दोस्तों, चार, चार क्वेश्चन ऐसे आए हैं जो आ चुके हैं। आर्थिक नियोजन को निम्नलिखित में से किस सूची के अंतर्गत रखा गया है? तो समवर्ती सूची के अंतर्गत। किसके अंतर्गत? समवर्ती सूची के अंतर्गत। निम्नलिखित में से कौन मैहर घराने से जुड़े हुए हैं? तो उस्ताद अलाउद्दीन खान। कौन जुड़े हुए हैं? उस्ताद अलाउद्दीन खान। उस्ताद अलाउद्दीन खान एक बंगाली सरोदवादक और बहुवादक हैं, संगीतकार थे। मैहर रियासत में इस घराने का गठन अलाउद्दीन खान ने किया था, जिनके नाम पर इस घराने का नाम पड़ा, जो कि मध्य प्रदेश में है। इनसे भी प्रश्न पहले पूछा जा चुका है। पटवारी में तो तीन बार ये वाला प्रश्न आया था दोस्तों। मैथ में देख लेते हैं क्या क्या रहा। मैथ में लगभग वैसा ही था, लाभ हानि है, प्रतिशत था, आयु के प्रश्न है, रेलगाड़ी के प्रश्न थे, सरलीकरण था, संख्या पद्धति थी, लघुत्तम संवर्तक महत्तम संवर्तक है, मध्यिका से एक प्रश्न था, एस आई सी आई से प्रश्न थे, क्षेत्रमिति से प्रश्न थे, समय कार्य चाल दूरी से तीन से चार प्रश्न थे दोस्तों। आगे चलते हैं। english में पी क्यू आर एस लगातार आ रहे हैं, है ना, ताकि लड़कों का जो समय है वो बचे नहीं। एक्टिव पैसिव से आ रहे हैं प्रश्न।
मिस स्पेल्ड से हैं, एंटोनिम से दो हैं, सिनोनिम से दो हैं, एरर है और नरेशन से भी प्रश्न आ रहे हैं। ठीक है, चलिए आगे देखते हैं। hindi में देख लिया जाए तो वर्तनी शुद्धि, वर्तनी शुद्धि से चार से पांच प्रश्न थे। रस की परिभाषा पूछी गई थी। रस की परिभाषा थी, कुछ लोग ये कह रहे थे कि रस का उदाहरण था, है ना, किसके अनुसार क्या परिभाषा, इस तरीके से बता रहे थे। लोकोक्ति से दो प्रश्न थे, उपसर्ग से दो प्रश्न थे, समास से प्रश्न थे, संधि से थे और वाच्य काल से प्रश्न थे। चलिए दोस्तों, आज का जो अपना एनालिसिस है वो यहाँ पर समाप्त होता है। <clears throat> मिलते हैं अपन अगले एनालिसिस में। टेलीग्राम से जुड़ना बिल्कुल भी ना भूलिएगा, क्योंकि इसकी जो पीडीएफ है आपको टेलीग्राम पर मिल जाएगी। जैसे ही क्लास अपलोड होगी उसके बाद में जो पीडीएफ है वो टेलीग्राम पे भी अपलोड कर दी जाती है। आप लोग डाउनलोड करके जब भी आपका पेपर हो उसके पहले आप लोग जितनी भी पीडीएफ है उन सभी को देखकर पढ़ सकते हैं आराम से। ठीक है दोस्तों, मिलते हैं अगले।